Hello friends, welcome to the VIDYANJALI IAS। आज की डेट है twenty eight Feb two thousand twenty two और हमारी सीरीज चल रही है इकोनॉमी की। इससे पहले हम ट्वेंटी नाइन पार्ट्स कवर कर चुके हैं। क्वेश्चन आंसर की फॉर्मेट में हम डिस्कस करते हैं और डिटेल डिस्कशन हमारा होता है, जिसमें बेसिक से लेकर के हम एडवांस की तरफ मूव करते हैं। यहाँ करंट के साथ साथ में हम और क्या डिस्कस करते हैं उसका बैकग्राउंड भी हम देखते हैं। ठीक है, तो जिन लोगों ने पहले कभी जीएस नहीं पढ़ा है या पढ़ लिया है, जिन्होंने पढ़ लिया है उनका आसानी से रिवाइज हो जाता है, जिन्होंने नहीं पढ़ा है उनका बेसिक भी कवर हो जाता है और एडवांस भी कवर हो जाता है। तो आपको यहाँ बहुत ज़्यादा टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। जिन लोगों ने बीएस पहले कभी जीएस नहीं पढ़ा है वो आराम से यहाँ पर उसको समझ सकते हैं ईजिली। तो आइए स्टार्ट करते हैं। हमारे पहले इसमें फिफ्टीन क्वेश्चन हमने डिस्कस किए थे। क्वेश्चन तो हमारे फिफ्टीन थे, लेकिन टॉपिक उसमें बहुत सारे कवर हम कर लेते हैं क्योंकि क्वेश्चन आंसर की फॉर्मेट में हम इसको करते हैं। तो आइए स्टार्ट करते हैं। पहला टॉपिक है हमारा रेड हेरिंग प्रोस्पेक्टस। ये न्यूज़ में रहा है तो क्वेश्चन पूछा है कि ये किससे रिलेटेड है। क्या ये टैक्स रेवेन्यू से कलेक्टेड है जो गवर्नमेंट अर्न करती है, जो लेती है, या प्रॉफिट से रिलेटेड है गवर्नमेंट की से, जो गवर्नमेंट, अ, नोट प्रिंटिंग से, करेंसी प्रिंटिंग से कमाती है, या फंड्स गवर्नमेंट जो किसी को कंपनीज को देती है सस्ते प्राइसेस पर, या उससे रिलेटेड है, या raising funds by a company through IPO. IPO के द्वारा जो कंपनीज फंड रेज करती हैं उससे रिलेटेड है। देखो ये सारे स्टेटमेंट रॉन्ग हैं, केवल स्टेटमेंट नंबर फोर यही करेक्ट है बस। अब ये क्यों करेक्ट है, आइए हम इसको देख लेते हैं। देखो इसको एक तो रेड हेरिंग प्रोस्पेक्टस बोलते हैं, दूसरा इसको ऑफर डॉक्यूमेंट बोलते हैं। ठीक है, अब ये होता क्या है इसको समझ लीजिए कि जैसे अभी कुछ दिन पहले पेटीएम का, अ, आईपीओ आया था। इसका मतलब होता है इनिशियल पब्लिक ऑफरिंग। ठीक है, पब्लिक ऑफरिंग, ऑफरिंग होती है। ठीक है, इसमें क्या होता है कि जो कंपनीज हैं वो मार्केट से पैसा क्या करती हैं, अरेंज करती हैं, मार्केट से पैसा लेती हैं। किसके थ्रू? आईपीओ के थ्रू। अब मार्केट में लोग कंपनी को पैसा क्यों दें, किस बेसिस पर दें, कंपनी की क्या डिटेल्स हैं, कंपनी की मींस बेसिक डिटेल्स क्या हैं, वो, आ, प्रॉफिट मेकिंग कंपनी है या लॉस मेकिंग कंपनी है, ये सब इन्वेस्टर्स को मालूम होना चाहिए। वो सब मालूम कैसे चलता है, ये कंपनी आईपीओ लाने से पहले क्या करती है, सेबी के पास रेड हेरिंग प्रोस्पेक्टस देती है या ऑफर डॉक्यूमेंट देती है और अपनी कंपनी की सारी डिटेल्स बताती है। किसको? सेबी को। बात आपके समझ में आ गई। तो इसीलिए, और सेबी की फुल फॉर्म क्या है, Securities and Exchange Board of India. इसका हेडक्वार्टर कहाँ है? मुंबई में। ये बेसिक आपके पास हो गया। प्लस आपको ये मालूम चल गया कि आईपीओ क्या होता है। आईपीओ क्या होता है? इनिशियल पब्लिक ऑफरिंग होता है। इसको कंपनीज लेकर के आती हैं, किसके लिए? मार्केट से पैसा रेज करने के लिए। इसका क्या, कंपनीज इसके थ्रू इन्वेस्टमेंट अपनी कंपनी में बढ़ाती हैं। लोग शेयर मार्केट के थ्रू कंपनीज में क्या करते हैं, फिर पैसा लगाते हैं। ये बिल्कुल बेसिक सा आपका यहाँ पर हो जाता है।
नेक्स्ट है हमारे पास करेंसी स्वैप एग्रीमेंट। तो सबसे पहले आप समझ लीजिए कि जो करेंसी स्वैप एग्रीमेंट होता है उसको क्या है वो सब, ठीक है। जब पढ़ लेंगे आप एक बार, इसमें भी मिल जाएगा आपको पीडीएफ में। बाकी जिन्होंने पहले नहीं पढ़ा है उसको हम यहाँ पे अभी डिस्कस करेंगे। तो ये कह रहे हैं कि ये एक ट्रांजैक्शन होता है जिसमें दो पार्टीज़, दो पार्टीज़ का मतलब क्या होता है, दो कंट्रीज़ की बात यहाँ पर हो रही है। कंट्रीज़ आपस में क्या करते हैं, करेंसी का स्वैप करते हैं और इक्विवेलेंट अमाउंट मनी होता है लेकिन डिफरेंट करेंसीज में। कैसे समझ लीजिए, मान लीजिए एक तरफ आपका इंडिया हो गया, दूसरी तरफ हो गया आपका बांग्लादेश। अब ये दोनों क्या क्या करते हैं, आपस में व्यापार करते हैं। व्यापार करते हैं तो इंडिया का जो रुपया है वो बांग्लादेश में नहीं चलता और बांग्लादेश का जो टका है वो इंडिया में नहीं चलता। तो ये क्या करते हैं, कैसे एक दूसरे को पे करते हैं, तो ये डॉलर में पे करते हैं। लेकिन अब इनकी सारी की सारी जो डिपेंडेंसी है वो डॉलर पर हो जाती है। डॉलर पर किसका कंट्रोल है, यूएसए का, और वो आईएमएफ वगैरह की जो है हेल्प लेनी पड़ती है, आईएमएफ की, इंटरनेशनल मॉनेटरी मॉनेटरी फंड की। तो उससे बचने के लिए देश क्या करते हैं, आपस में करेंसी स्वैप एग्रीमेंट करते हैं। वो क्या कैसे करते हैं, ये क्या करेंगे भाई, ऐसा करो तुम मुझसे रुपये ले लो एक हज़ार रुपये, ठीक है, और तुम मुझसे भी इसके बदले में एक हज़ार क्या ले लो, टका ले लो। तो इंडिया वाले जब इससे कुछ परचेज करेंगे तो इनको टका दे देंगे जो ये वाले लिए थे इन्होंने, और बांग्लादेश वाले जब इंडिया से कुछ परचेज करेंगे तो अपने इसमें से निकाल करके इनको क्या दे देंगे, रुपए दे देंगे। इसी को बोलते हैं हम करेंसी स्वैप एग्रीमेंट। तो इससे होता क्या है कि फॉरेन एक्सचेंज का जो क्राइसिस होता है, ये कैसे, मीन्स भाई आपके पास डॉलर होने चाहिए ना देने के लिए, जब इंडिया वाले इससे खरीदेंगे कुछ बांग्लादेश से, अगर नहीं भी हैं तो क्या दे सकते हैं, फिर बदले में टका दे दो भाई। तो इस फॉरेन एक्सचेंज से क्या बच जाते हैं, इनसे हम बच जाते हैं। जब कोई भी कंट्री जो करेंसी स्वैप एग्रीमेंट कर लेते हैं वो इससे, इसके दबाव से क्या हो जाते हैं, बच जाते हैं। अन्यथा क्या करना पड़ता है कि देखना होता है कि यार अब सत्तर रुपये का डॉलर चल रहा है, तो इंडिया वाले सत्तर रुपये के डॉलर डॉलर के हिसाब से उसको कन्वर्ट करेंगे कि इसमें टका में, फिर उसको टका देंगे। तो ये झंझट से भी क्या हो जाते हैं, बच जाते हैं। दूसरी बात, इन सब में आईएमएफ की हेल्प लेनी पड़ती है, हाँ लेनी पड़ती है, तो उससे भी बच जाते हैं ये। तो इसलिए हमारे तीनों स्टेटमेंट क्या हो जाते हैं, करेक्ट हो जाते हैं। ठीक है दोस्तों, आज यार इसको मैं थर्ड टाइम आज रिकॉर्ड कर रहा हूँ। दो बार जो पहले से ही इसमें प्रॉब्लम आ गई कुछ, और उसकी वजह से मेरे को इसको रिकॉर्ड करना पड़ा। कुछ नॉइज़ जो है इसमें आ गई थी बीच में, तो पूरा लेक्चर ख़राब हो गया था। तो आइए स्टार्ट करते हैं हम नेक्स्ट सॉल्यूशन। इसका आपको मैंने जो डिस्कस किया है वही है, बाकी आप एक बार पीडीएफ को पढ़ लीजिएगा। दूसरी बात है GSP, generalised system of preferences. जब हम इसकी बात करते हैं तो इसके ये कह रहे हैं कि ये एक preferential tariff system होता है, ठीक है। और इसमें क्या कर सकते हैं, जो कंट्रीज़ हैं इम्पोज कर सकते हैं अपने किसी दूसरे देश पर अपने हिसाब से क्या tariff. Tariff का मतलब होता है यहाँ पर एक टैक्स समझ लीजिए, टैक्स, ठीक है, तो वो अपने हिसाब से लगा सकते हैं। यस, ये स्टेटमेंट करेक्ट है। और ये एम एफ जो most favoured nation का जो दर्जा होता है, status होता है, उससे अलग होता है। हाँ यस, ये उससे अलग होता है। और ये WTO के अंदर नहीं आता GSP, यही गलत है। अब इनको समझ लेते हैं एक एक करके।
देखो MFN का स्टेटस समझ लो पहले तो आप, MFN समझ लेंगे, फिर उसके बाद आपको GSP समझ में आएगा। होता क्या है कि मान लीजिए है आपका इंडिया, ठीक है, इंडिया मान लीजिए व्यापार करता है ए बी सी और डी, ठीक है, और डी चार कंट्रीज़ के साथ में से, ठीक है। अब इंडिया क्या करे, मान लीजिए इंडिया मंगा रहा है यहाँ से बादाम चारों ही देशों से, तो इस पर तो टैक्स या टैरिफ लगाए वो दस परसेंट, इस पर लगा दे बीस परसेंट, इस पर लगा दे तीस परसेंट, इस पर लगा दे चालीस परसेंट। तो इन सब के साथ में इंडिया ने क्या कर दिया, डिस्क्रिमिनेशन कर दिया। MFN इस बात की छूट नहीं देता कि आप दूसरे देशों के साथ क्या करें, डिस्क्रिमिनेशन नहीं करें, मतलब डिस्क्रिमिनेशन करें। तो MFN का एक बेसिक मतलब क्या है कि भाई आप जितने भी देशों के साथ व्यापार करोगे सबको समान रूप से ट्रीट करोगे। इक्वल ट्रीटमेंट की बात करता है कौन, इक्वल ट्रीटमेंट की बात करता है MFN। WTO का ही एक सिस्टम है ये व्यापार करने का। जबकि GSP क्या कहता है, GSP क्या कहता है कि आप जो इक्वल ट्रीटमेंट है उसकी जगह पर क्या कर सकते हो, आप डिफरेंशियल ट्रीटमेंट कर सकते हो। कैसे, मान लीजिए कोई कंट्री है नॉर्वे, ठीक है, नॉर्वे यहाँ पे चार पाँच कंट्रीज़ के साथ में क्या कर रहा है, व्यापार कर रहा है। तो ये अपने हिसाब से देख लेगा कि भाई ये भूटान है, ये छोटा देश है, या चलो इस पर कुछ छूट, इसको हम यहाँ से जो माल हमारे यहाँ आ रहा है उस पर हम थोड़ी छूट देते हैं, तो इस पर तो लगा दे पाँच परसेंट का टैरिफ। इसके यहाँ मान लीजिए आ रहा है यूके से, इस पर लगा दे पंद्रह परसेंट का टैरिफ। इसके यहाँ आ रहा है मान लो यूएसए से, इस पर लगा दे बीस परसेंट का। तो ये इसमें GSP सिस्टम में क्या कर सकते हैं, देश एक दूसरे से डिस्क्रिमिनेट कर सकते हैं। लेकिन दोनों ही रूल GSP और MFN ये किसके अंदर आते हैं, WTO के रूल के अंदर ही आते हैं हमारे ये। तो इसीलिए हमारा ये स्टेटमेंट क्या हो जाता है, रॉन्ग, और बाकी दोनों करेक्ट हैं, इसीलिए आंसर हो जाता है हमारा बी। तो आप समझ लीजिए कि जैसे MFN को लेकर के भी पाकिस्तान के साथ में काफ़ी हंगामा हुआ था, जब जो बालाकोट वगैरह की स्ट्राइक वगैरह वो सब हुई थी, तो लोग दबाव बना रहे थे कि MFN का जो दर्जा है पाकिस्तान से आप छीन लीजिए, ठीक है, ये सब। तो ये सब आपने देख ही लिया। नेक्स्ट हम आगे बढ़ते हैं, स्टेट लेवल सिक्योरिटीज़ की हम अगर बात करें तो देखो, various state governments are refer to as state development loans. इसमें इतनी सी बात कही गई है कि जो स्टेट लेवल सिक्योरिटीज होती हैं उनको SDL कहा जाता है। बात तो बिल्कुल सही है, तो statement correct. All SDLs are serviced by RBI, हाँ ये भी बात सही है। कैसे, इसको समझ लीजिए, इसको ऐसे समझ लीजिए कि मान लीजिए ये है आपकी यूपी गवर्नमेंट, ठीक है, इसको पैसा चाहिए लोन के रूप में, तो ये क्या करेगी, जनता से, पीपल से पैसा ले, लेकिन डायरेक्ट नहीं ले सकती, तो इसके बीच में काम कौन करेगा, आरबीआई। तो यही बात हो रही है कि इनकी सर्विस कौन देता है, they are serviced by RBI. Yes, हाँ देखो आरबीआई बीच में रहती है, ठीक है। अब यहाँ यूपी गवर्नमेंट ये जो पैसा इनसे ले रही है पीपल से, किसके थ्रू? आरबीआई के थ्रू। इसी को बोलते हैं State Development लोन। अब यहाँ यूपी गवर्नमेंट की जगह आ जाए आपकी central government, government of India, तो यही जो लोन पैसा लिया जनता से गवर्नमेंट ने, इसी को हम बोल देते हैं जी सेक, गवर्नमेंट सिक्योरिटीज़। ठीक है, काम एक ही हो रहा है, बस अलग-अलग नाम उसके हो जाते हैं। अब होता क्या है, जी सेक में जो यील्ड होती है वो कम मिलती है, ठीक है, जबकि एस डी एल में जो मिलती है वो ज़्यादा मिलती है। ज़्यादा का मतलब यहाँ पे मैं प्लस से इंडिकेट करता हूँ और कम वाले से एरो नीचे कर देता हूँ, या इसको ऐसे भी समझ सकते हैं। ठीक है, क्यों? क्योंकि जो गवर्नमेंट, सेंट्रल गवर्नमेंट की सिक्योरिटीज होती हैं उनमें जो रिस्क होता है वो बहुत कम होता है, बिल्कुल ना के बराबर, जबकि एसडीएल में रिस्क होता है, इसीलिए इन पर प्रॉफिट ज़्यादा मिलता है। अब ये कैसे मिलता है, सपोज करो, देखो यूपी गवर्नमेंट को चाहिए था पैसा, तो मान लीजिए आपने गवर्नमेंट को दिया सौ रुपये आरबीआई के थ्रू, तो गौर तो आरबीआई क्या करेगी, बदले में आपको दस साल पाँच साल जितना भी टाइम पीरियड होगा उसके बाद आपको दे देगी सौ रुपये की जगह एक सौ दस रुपये। तो कितनी यील्ड हो गई इसकी, दस रुपये यील्ड हो गई आपको जो मिली। तो एसडीएल जो होती हैं इन पर यील्ड ज़्यादा मिलती है और जो गवर्नमेंट सिक्योरिटी होती है इन पर कम मिलती है। तो देखो यहाँ पर इन्होंने क्या कहा है थर्ड स्टेटमेंट में कि yield on state development loan is lower, तो उल्टा करके लिख दिया इन्होंने, इसलिए स्टेटमेंट क्या हो जाता है, इनकरेक्ट हो जाता है। तो हमारे ऑप्शन कौन कौन से करेक्ट, एक और दो। आइए आगे बढ़ते हैं। ये सब मैंने आपको एक्सप्लेन कर ही दिया है। नेक्स्ट है हमारा एल्गोरिथमिक ट्रेडिंग की बात यहाँ पर हो रही है, ठीक है। तो पहला स्टेटमेंट है algorithmic trading refers to the orders generated at super fast speed by the use of advanced mathematical models that involve automated execution of trade. मतलब इसका मतलब क्या है कि एल्गोरिथमिक ट्रेडिंग में सॉफ्टवेयर वगैरह के थ्रू ऑटोमेटिक काम होता है, मैथमेटिकल मॉडल्स के थ्रू। हाँ बिल्कुल सही है। SEBI recently ban the algorithmic trading, ना भाई ये कैसे हो जाएगा ना, ये कोई बैन नहीं किया है। तो स्टेटमेंट हमारा के, के, केवल ये वाला करेक्ट है। क्यों ऐसा क्यों? देखो आजकल मोबाइल वगैरह में जो है सॉफ्टवेयर आ रहे हैं, आप बहुत न्यूज़ में सुन रहे होंगे, जैसे अपस्टॉक, स्टॉक अपस्टॉक को हम सुनते हैं, जेरोदा ये भी एक ट्रेडिंग है, एच डी एफ सी का जो है इसमें भी जो है एच डी एफ सी भी क्या कराती है, ऑनलाइन ट्रेडिंग कराती है, जो शेयर मार्केट में हम लोग पैसा लगाते हैं या जो सब उसमें ट्रेडिंग करते हैं, वो सारा काम कैसे होता है, सॉफ्टवेयर के थ्रू होता है। और सॉफ्टवेयर किसके बेसिस पर बनते हैं, एल्गोरिदम के बेसिस पर, ठीक है। तो इसी के लिए क्या कह रहे हैं हम इसको, एल्गोरिदमिक ट्रेडिंग। इसको मैं आपको एक लाइव एग्जाम, एक, एक मतलब प्रैक्टिकल एग्जांपल से आपको समझाता हूँ।
जैसे सपोज करो आपके पास शेयर हैं, किसके? आपके पास शेयर हैं एसबीआई के, ठीक है। मान लीजिए एसबीआई का शेयर चल रहा है इस समय चार सौ बत्तीस रुपये का। आपने क्या कर दिया, अपने सॉफ्टवेयर में पहले से ही एक ऑर्डर, ऑर्डर लिमिट लगा दी कि जैसे ही ये शेयर 450 का हो तो ये बिक जाए, मेरे सारे के सारे शेयर सेल हो जाएँ, ठीक है। वो सेल हो जाएँगे, क्यों? क्योंकि इसके बीच में इनके अंडर में क्या काम कर रही है, एल्गोरिदम काम कर रही है, सॉफ्टवेयर काम कर रहा है। तो आपको मैनुअली आपको शेयर को ये देखने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी कि यार कब ये चार सौ अड़तीस का हो रहा है, जब कब पचास का हो रहा है, जब भी होगा अपने आप बिक जाएगा। प्लस आपने दूसरी जगह ऑर्डर लगा दिया कि भाई जब ये शेयर चार सौ रुपये का हो तो मेरा शेयर क्या हो जाए, खरीद जाए, परचेज हो जाए, ठीक है। तो वो अपने आप परचेज होकर के आपके अकाउंट में आ जाएँगे। मीन्स आपको, आप अपने काम करते रहिए, ऑर्डर लगा दीजिए, सारा काम अपने आप होता रहेगा। इसी को बोलते हैं एल्गोरिथमिक ट्रेडिंग। तो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया से जो है या सेबी ने जो ये सब इसको मुद्दा उठाया है कि एल्गोरिथमिक ट्रेडिंग पर भी कुछ रूल्स रेगुलेशंस वगैरह हमें लाने पड़ेंगे, ठीक है। ये सब यही बातें इसमें हुई हैं। अब एक तरफ आप सेबी को आपको बता दिया कि security exchange board of India है, हेडक्वार्टर इसका कहाँ पर है, मुंबई में है। बात समझ में आ गई। चलिए, तो आज हमारी इसमें चार पांच टॉपिक हमने डिस्कस कर लिए। अब अगर आपको वीडियोस पसंद आ रहे हैं तो प्लीज़ आप लाइक ज़रूर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। हम इस सीरीज़ को कवर करेंगे, जैसे कि आपका जून में एग्ज़ाम है यूपीपीएससी का, ठीक है, यूपीएससी का भी है, यूपीपीसीएस का भी है, पीसीएस का भी है। तो इसमें वन ईयर का करंट अफेयर पूछा जाता है, वो आपको मैं कवर, इसको कवर करेगी हमारी पूरी जो टीम करेगी, जुलाई 2021 से लेकर के इसको हम उठा करके लाएंगे और जून से पहले पहले का हम इसमें करंट अफेयर को क्या कर देंगे, डिस्कस कर देंगे। तो इस बीच में जितने भी आपके एग्जाम्स होंगे सबका करंट अफेयर यहाँ पे कवर हो जाएगा। बड़ी सिंपल सी बात है, ठीक है। तो अगर आपको इसमें कोई चीज़ पसंद नहीं आ रही है तो आप क्या करें, हमको कमेंट करके बताएं, कमेंट करें हमको, और कमेंट में हम आपको देख के बताएंगे, मीन्स आपको रिप्लाई करेंगे और इसमें इम्प्रूव हम लगातार करते रहेंगे, लगातार इम्प्रूवमेंट हम इसमें करते रहेंगे। और मैं आपको एक और आपको ट्रस्ट करवाता हूँ, आपको आप यकीन कीजिएगा कि इस टेस्ट सीरीज़ से आपको आज आपके आने वाले यूपीएससी में या पीसीएस में या जो अदर एग्जाम्स हैं, ठीक है, उसमें आपको बहुत सारे क्वेश्चंस इसमें मिलने वाले हैं। मैं कह रहा हूँ आपको आ, करीब 80% के आसपास क्वेश्चंस घुमा फिरा करके वहीं से घूम फिर करके आपको मिलेंगे इस करंट अफेयर की सीरीज़ से, क्योंकि मैं जो हमारी टीम है ये पूरी इसको उस हिसाब से कवर कर रही है जैसे कि जो बड़ी-बड़ी जो कोचिंग्स हैं, जैसे इनसाइट हो गई, विजन आईएएस वगैरह हो गई, उन्हीं के पैटर्न पर हम इस पूरी सीरीज़ को क्या कर रहे हैं, कवर कर रहे हैं। तो आप यहाँ से क्या कर सकते हैं, पूरे सारे के सारे उस करंट अफेयर को रिवाइज कर पाएंगे। तो आज के लिए दोस्तों इतना ही, मिलते हैं अगले पार्ट में। इससे पहले 29 पार्ट हमारे हो चुके हैं, ये थर्टीएथ पार्ट है, तो आप सीरीज बाय देखें। Thank you very much for discussion.